परक राशिवालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। हमारे इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों, आप सभी को बता दें कि मैं बागेश्वर धाम फुल गारंटी के साथ कहता हूँ। अगर ये बातें जूटा निकला, तो आज से भविश्यवानी करना छोड़ दूँगा। जी हाँ दोस्तों, आज शाम की तीन चालिसीस के उपरांथ आप सभी के जीवनकाल में जो होने वाला है, सुनकर आपके शरीर के रोम रोम खड़े हो जाएंगे और फिर यूँ कहें, तो सच्चाई सुनकर आपका हाथ और पर दोनों एक साथ कापने लगेंगे। जी हाँ दोस्तों, आज शाम से आप सुबह की जिन्दगी की एक नई शुरुआत होने वाली है, योग है तो भगवान की दी हुई जिन्दगी में प्रवेश करने वाले हैं। परन्तु दोस्तों कुछ ऐसे महत्वपूर्ण बात है जिन्हें आपको अपने ध्यान में रखना है। वीडियो शुरू करना से पहले भगवान श्री राम के सभी सच्चे भक्त वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन, सच्चे हृदय भाग से जैश्री राम एक बार नहीं दोस्तों, तीन बार लिखिएगा। आप यकीन मानिए भगवान श्री राम जी के आशीर वात से आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आप सभी के जीवन में आपको एक बड़ी खुशखबरी मिलेगी जिससे घर और परिवार गदगद हो जाएंगे। दोस्तों, हमारे आकाशवानी बिलकुल ही 100% सत्य है, बस हमारा शर्ट इतना है कि वीडियो को सच्चे मन से लाइक करके इसे अंत तक देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले हम आप सभी से एक महत्वपूर्ण बात करना चाहते हैं कि हम आप सभी के लिए अच्छे से जानकारी के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। बहुत च्छानबीन करने की बात आप सभी के लिए हम बहुत अच्छे अच्छे जानकारियां लेक आते हैं क्योंकि आप सभी के जीवन के लिए बहुत ही जरूरी होता है। सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों आज के इस वीडियो को भूल कर भी मिस मत कीजिएगा वरना जिंदगी भर रोते रहोगे क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपकी जिंदगी के हो रहे गलत घटनाओं के बारे में बात करने वाले हैं जिन से आपको संभालना जी हाँ दोस्तों अगर आपके घर में भी रखी है ये पांच चीज है तो इन्हें तुरंत छोड़ कर घर से बाहर निकाल कर फेंग दीजिए ये दोस्तों क्योंकि इन चीजों से इतनी नकारात्मक ऊर्जा निकलती है कि वह आपके हर एक पुन्य कर्म को आपकी हर अच्छे क चीजों को अपने घर में ले आते हैं और रखे रहते हैं फिर हमें अपने कर्मों का सही हिसाब किताब नहीं मिलता हमें अपने कारियों में सफलता प्राप्त नहीं होती है और हम यही सोचते रहते हैं कि कौन सी कमी है जिससे हमारे जीवन में सुधार नहीं हो रहा अच्छ यहां दोस्तों आपको आज तक किसी ने इस तरह नहीं समझा, नहीं बताया है कि जो चीजें कितनी खतरनाक हैं तो बनी रही, वीडियो में हमारी साथ, यह वीडियो आपके लिए हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती है क्योंकि यह आपको वह देगा जो अब तक आपको पूरे य अध्यन करना पड़ता है, तब आपके लिए एक वीडियो बना पाते हैं, बदले में हम आपसे बस इतना ही चाहते हैं कि आप वीडियो को पूरा देखें और वीडियो में बताई गई बात को अच्छी तरह से समझने का प्रयास करें, फिर भी यदि आपको कुछ समझ में आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, दोस्तों कुछ लोग वीडियो को आधा धुरा देखकर ही बीच में छोड़ कर चले जाते हैं, फिर बोलते हैं कि उन्हें कुछ समझ में नहीं आया, तो दोस्तों बस आपको इतना करना है कि वीडियो को पूरा देख लेना है, इ शकारात्मक उर्जा, जब लबालब आपके घर में भरी होगी, तो जो भी दैवीय कृपा, जो भी पुन्य कर्म आपको प्राप्त होगे, उनका संपूर्ण पर आपको प्राप्त होगा, और आपका उधार निश्चित है, चलिए दोस्तों, अधिक समय ना खराब करते उनका कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता है, दोस्त याद रखें कि इस संसार में, इस ब्रह्मांड में भगवान श्री राम से बड़ा कोई शक्ती नहीं है, शक्ती का शुद्ध स्वरूप स्वयम राम जी है, और राम का स्वामी स्वरूप माथुर राम है, इसी लिए तो ह आपने अपने जीवन में धीरे धीरे बदलाव करना शुरू कर दिया है कुछ हम, वीडियो को देख कर और कुछ इधर उधर से घ्यान की बातें लिख कर आपने अपने जीवन में सही बदलाव करना शुरू कर दिया है, जो कि आपके लिए बहुत आवश्यक भी है और आप आपके जीवन के उद्धार के लिए बेहत जरूरी है। आपकी इनहीं बदलावों की श्रंखला को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों याद रखें, एकदम से चमतकार कभी नहीं होता है। रातों रात को ही करोडपती लखपती नहीं बन जाता है। और यदि कभी कभार इस तरह धन समपत्ती हासिल भी हो जाती है, तो वह इसी प्रकार चली भी जाती है। ये दोस्तों से लोग संभाल नहीं पाते हैं। आपको अपने जीवन में बदलाव लाने के लिए धीरे धीरे एक-एक कदम करके बदलाव लाने होंगे और धीरे धीरे आपका जीवन बदलता जाएगा। इसी शुरुंखला में हम आपको बताएंगे। कौनसी पांच चीजें हैं जिन्हें आपको अपने घर से तुरंत निकाल कर बाहर फेंक देनी चाहिए। जी हां दोस्तों ताकी साथ हम आपको यह भी बताएंगे कि ग्रह गोचर के आधार पर आपको अपने जीवन में किस प्रकार से फैसले लेने चाहिए जिससे आपका कम से कम नुकसान हो और आपको अधिक से अधिक फायदा हो। दोस्तों में यह समय आपके जीवन में कुछ इस प्रकार का चल रहा है कि आप जितना साफ दिख रहेंगे, कितना अच्छा बन कर रहेंगे, यानि अच्छाई को अपनाएंगे, उतना ही ज्यादा आपकी उन्नती होगी, आपको अपने कारियों में सफलता प्राप्त होगी. जी हाँ, दोस्तों, और इस समय आपको धन के लेन-देन को लेकर खास तोर से सतर्क रहने की आवश्यक्ता है. दोस्त, हम जानते हैं कि आपको धन को लेकर लंबे समय से परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है. आपने जिस किसी को धन दिया है, अब तक वापस नहीं आ पाया. आपको बुरा ही और दोस्तों, आपने ठंड देकर जिसकी मदद करने की कोशिश की है. ऐसा तो आपका फैंसी गया, बदली में आपको बुराईया मिली. व्यापार में भी आपने जो भी पैसा लगाया है वहलग. रूबी क्या है? व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है. यानि पैसे रुपए को लेकर आप पहले से ही बहुत परेशान हैं, लेकिन यदि आपने अपनी आदतों को नहीं सुधारा, तो आगे भी आप परेशान ही रहेंगे. यहां दोस्तों, आपकी सबसे बुरी आदत ये है, कि आप भावनाओं में बहकर, पैसे रुपए को लेकर, लोगों की तुरंत मदद कर देते हैं. जी हां, दोस्तों, आपका दुरुपयोग दूसरे करते हैं. आपके दुश्मन आपके अपनों में ही चुके हैं, या आपको याद रखना है. बाहर से कोई आपका बाल बराबर भी नुकसान नहीं कर सकता है, क्योंकि आप बहुत ही मानसिक और शारीरिक रूप से मजबूत इनसान हैं. लेकिन आप अपनों के आगे हार जाते हैं. आप अपनों को पहचान नहीं पाते हैं, और अपने में छुपे हुए दुश्मन ही आपके उपर खाद करते हैं. और घाट पर कुछ इस प्रकार की होती है कि आपको समझ में नहीं आता है, लेकिन आपका दुरुपयोग हो जाता है. बाद में लोग आपको ही मूर्ख समझते हैं, बेवकूफ समझते हैं. जी हाँ, दोस्तों आपकी भावनाओं की कोई कदर नहीं करता है, और ना ही आपका कोई लिहाज तक करता. इसी वजह से हम आपसे कह रहे हैं कि अब आपको रुपय पैसे के मामले में बहुत होशियार बन जाना है. जब भी आपसे कोई प्यार मुहबबत की बातें करें, चिकनी चुपडी बातें करें और रुपय पैसे मांगने की कोशिश करें, तो आप पहले एक बार पुराना रिकॉर्ड उठा कर अवश्य देख लें, कि जब पिछली बार आपने इसको रुपय दिये थे, तब आपके साथ क्या हुआ था? क्या इतने रुपय समय पर वापस किये थे? निश्चित तोर पर बिलकुल नहीं किये होंगे, क्योंकि आपके साथ हमेशा यही होता है, कि आपका पैसा एक बार जहां चला गया, फिर वापस नहीं आता है, और अगर वापस आएगा, अभी तो बुरा ही लेकर आता, जीहां दोस्तों में आपका रिष्टा ही खराब हो जाता है, तो आपको ऐसे रुपए देने से पहले बहुत होशियार हो जाना है, और उधार लेना भी नहीं है, और उधार देना भी नहीं है, और यदि व्यापार बिजनिस को लेकर आप उधार लेना चाहते हैं, तो बेशक, लेकिन उस पैसे को अपने व्यक्तिगत जीवन में उपयोग में बिलकुल भी ना लाएं, वरना आपको बहुत बड़ा दोश लगेगा, जी हां, दोस्तों, व्यापार के लिए उधार लेना एक अलग बात होती है, और निजी खर्चों के लिए उधार लेना एक दूसरी बात होती है, तो आपको निजी खर्चों के लिए बिलकुल भी उधार नहीं लेना है, अब वापस नहीं कर पाएंगे, और वापस आते समय आपको बहुत परेशानी होगी, और दूसरी समस्या आपकी है, जुलकर जी को लेकर जी हाँ दोस्तों आप भावनाओं में बहकर पैसा खर्चा करने के समय भूल जाते हैं कि आपकी क्या है आपकी जेब में कितना रुपया है आप सब कुछ लुटा देते हैं बाद में फिर आप हिसाब किताब लगाते हैं तो आप खुद ही परेशान होती हैं विचलित होते हैं कि आपने इतना खर्चा क्यों कर दिया लेकिन आप जिन रिष्टों को बचाने के लिए फिजूल खर्ची करते हैं वैसे भी आपका साथ नहीं देते जब आपके पास रुपय पैसा नहीं होता है यानि आपके जीवन में रुपय पैसे का खेल कुछ इस प्रकार चल रहा है कि यदि आप रुपय पैसों को संभालेंगे तो रिष्टे रुकेंगे और यदि आपके पैसे को काटेंगे तो आपके रिष्टे चले जाएंगे जी हाँ दोस्तों ये बड़ा आजीब लगता है सुनने में आप क्रोश है जिसको भी इनसान से जवाब रुपय वापस मांगे तो आपकी बुराई हो जाएगी रिष्टा खराब जाएगा इससे बहतर ये है कि आप उसे रोकने बिलकुल भी ना दें और अपने आर्थिक खर्चों पर भी नियंतरन रखने की कोशिश करे जी हाँ दोस्तों आप सुक सुविधाओं के सामान पर कुछ ज्यादा ही खर्चा कर देते हैं आप जीवन में हर एक सुविधा को जुटाना चाहते हैं लेकिन याद रखें कि हर एक सुविधाओं को जुटाने के चक्कर में अपना बजट खराब कर देती है और बाद में आपको पच्टाना पड़ता है जी हाँ दोस्तों इस समय हम आपसे यही कहना चाहेंगे वैसे तो आप शारीरिक रूप से काफी मजबूत हैं लेकिन आपको थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यक्ता रहे आपका पेट से संबंधित रोग परेशान कर सकते हैं अपने खान-पान पर थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यक्ता है वैसे भी हम आपको बता दें कि पीट को लेकर आप थोड़ी सी नाजुक है वैसे तो आपको लेकर कोई तकलीफ नहीं होती है लेकिन यदि आपने थोड़ा सा भी उल्टा सीधा खा लिया तो आपका पेट तुरंत खराब हो जाता है कुछ इन्फेक्शन से आपको परेशान करने लगते हैं तो आपको पेट को लेकर भी लाए हो सकती तो अपने खान पान पर अपनी सेहत पर ध्यान दें और अपने जीवन में व्यायाम को शामिल करें योग प्राण आयाम या फिर थोड़ी बहुत हलकी फुलकी कसरत जरूर करें जिससे आपका मन भी शान्त होगा शारीरिक स्वास्थ भी आपका अच्छा रहेगा तो दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि वह कौन सी पांच चीजें हैं जिन्हें आपको अपने घर में किसी भी कीमत पर नहीं रखना है और उनमें से आखरी की दो चीजें तो इनके बारे में आपको बिलकुल भनक तक नहीं है आपने उन्हें अपने घर में रख रखा है और वही आपके घर में नकारात्मक्ता का मुख्य कारण बनी हुई है तो दोस्तों ध्यान से सुने सबसे पहली चीज है हर का टूटा फूटा सामान यानि की घर का कबाड़ा अब हर घर में कबाड तो होता ही है लेकिन आपको कब और कहां रखना है यह जानकारी अभी तक किसी ने नहीं बताई है लोग अक्सर कबाड को घर के उनके स्थानों पर ही रखते हैं या नहीं जहां वह रह रहे हैं उसे उंचे स्थान पर उनका कबाड रखा रहता है जैसे किसी तार वगेरह में अटारी में या फिर घर की छत पर तो आपको ऐसा बिलकुल भी नहीं करना दोस्तों का भारतिय आने तूटा फूटा सामान बहुत अधिक नकारात्मक उर्जा को एकत्रित करता है और जब आप उसे अपने घर के किसी उंचे स्थान पर रख देते हैं तो मैं आपके घर के उठ जा चित्रकूट दर्शन कर देता है और आपके घर में किसी भी शुब कार्य को होने नहीं देता है बहुत बड़ा कारण बनता है आपके घर के विनाश का यदी पहीं बाहर रखा हुआ है तो उसे तुरंत निकाल कर किसी कबाड़ी वाले को दे दें, या फिर और यदी आपको घर में रखना ही है तो आप याद रखें कि उसे आप जहां रह रहे हैं उस से नीचे रखें। पाएगा यांत्रिक रहेगा दूसरी चीज के बारे में सुनिए आपको सुनकर बहुत आश्चर्य होगा लेकिन यह वास्तु शास्त्र पर आधारित है यदि आपको किसी ने घर गिरस्ती का कोई सामान किस किया है जी हां दोस्तों जैसे कब का सेट है क्लास का सेट है कोई भी इलेक्ट्रोनिक सामान है और आपने उसे बिलकुल भी इस्तमाल नहीं किया है या नीचे ऐसा वह पैक आया था वैसा ही आपके घर में पैक रखा है तो वह भी नकारात्मकता का बहुत बड़ा कारण बनता है जी हां दोस्तों में नेगेटिविटी को एकत्रित करता रहता ह जी हां दोस्तों याद रखिए कि जिस चीज को हम जिस काम के लिए बनाते हैं जब वह किसी के घर में जाता है उसे तुरंत उपयोग में लाना चाहिए अन्यथा वर नकारात्मक उर्जा को एकत्रित करने लगता है ऐसे लोग आसानी से किसी को नहीं बताते हैं और जहां त अधूरे परिणाम प्राप्त हो रही है और जीवन से कठिनाईयां दूर नहीं हो रही है तो अब आपको ऐसा करना है कि आपके घर में गिफ्ट किया गया जो भी सामान है उसे आप निकाल ले चल मिले ले थोड़ा बहुत उपयोग कर ले उसके बाद वह सामान आपका हो ज सकते हैं कि यदि आपको किसी ने कोई सामान गिफ्ट दिया और आप उसे अपने घर में नहीं रखना चाहते हैं तो आप उसे किसी और को गिफ्ट दे सकती है इससे भी आपके घर की नकारात्मक उर्जा कम हो जाएगी और आपके घर का उर्जा चित्र साफ हो जाएगा दोस्तों, जीवन में उर्जाक्षेत्र का बहुत बड़ा महत्व होता है लोग यदि अपनी उर्जाक्षेत्र को और अपने स्थान के यानि जहां रह रहे हैं उस जगह की उर्जाक्षेत्र को साफ रखेंगे हर एक सकारात्मक उर्जा यानि हर एक आर्ती, हर एक पूजा पाठ का, हर एक मंत्र उच्चारण का मुझे शुद्ध फल प्राप्थ होगा हमने देखा है कि लोग बरसों से पूजा पाठ कर रहे हैं, यहां तक कि हनुमान चालीसा और रामायन का भी पाठ कर रही है फिर भी उनके जीवन में सुख और शान्ती नहीं है, क्योंकि कारण यह है कि जब तक आपका उर्जा क्षेत्र साफ नहीं है, तब तक आपको कोई भी सकारात्मक उर्जा प्रभावित नहीं कर पाएगी अच्छे परिणाम नहीं दे पाई कि दोस्तों तीसरे चीज़ के बारे में ध्यान से सुने, इसके बारे में भी मैं गारंटी देता हूँ कि आपको किसी ने अब तक बताया नहीं होगा जी हाँ दोस्तों, अपने घर की तिजोरी में यानि जहां आप धन का संचय करते हैं, वहाँ आप किसी भी कीमत पर खोटे सिक्के यानि जोशी के चलती नहीं है विश्वकी और फटे हुए नोट काफी विस्तार के साथ ये बताया गया है कि कभी भी घर में घुसने मूर्ती नहीं रखनी चाहिए यदि आपको कहीं से मूर्ती प्राप्त होती है, कोई गिफ्ट करता है, यहां खरीद कर लाते हैं, तो आप उस, उसमें कुछ नहीं तो सिर्फ साधारन मिट्टी हिम्मत दें, लेकिन उस मूर्ती को ठोस बना दें जी हां, दोस्तों, खोखले मूर्ती का पूजन भी किसी भी कीमत पर नहीं करना चाहिए, वरना घर का विनाश निश्चित है और पांचवी चीज के बारे में सुनिए, दोस्तों, ऐसे कपड़े जिन्हें अब आप पहनते नहीं हैं, ऐसे जूते चपल जने अब आप इस्त का नाम ही मत देना, यानि उपहार नहीं जान नहीं, बस यूँ ही आप चुपचाप किसी को कुछ भी दे दे, भूले से भी अपने मन में यह भावना दे कर ना आए, कि आप दान कर रहे हैं, अन्यथा बहुत अधिक दोश लगेगा, क्योंकि हम अपने पुत्र किसी को दान नहीं दे सकते, जो ठंडा नहीं दे सकते, तो आप कुछ का विशेश खयाल रखना है, तो इससे बेहतर यह होगा कि आप ऐसे सामान को किसी का बाढ़ में फेंकाए, या दूर स्थान पर फेंका है, और यदि आपको किसी की मदद ही करनी है, तो आप उसे चुपचाप लेकिन मन में भावनादान वाली बिल्कुल भी नहीं लानी है, तो दोस्तों, अब हम आपको बताएंगे, कौन सी है वह तीन चीजें, जिन्हें आपको अपने घर में रखना चाहिए, जिससे आपके घर में लक्षमी की कभी कमी नहीं होगी, रूपए पैसे को लेकर कभी क कोई परेशानी नहीं रहेगी, तो ध्यान से सुने उन चीजों के बारे में, सबसे पहले हम आपको कहेंगे कि आप कच्छुए को, यानी कि धातु का बना हुआ है, ऐसे पीतल का है, सोने का टीका, किस धातु का बना हुआ एक कच्छुआ ने, और खुशी कांच के बरतन मे थोड़ा सा पानी डाल कर उत्तर पूर्व दिशा में रखते हैं। ऐसे ही किसी भी स्थान पर न रखें, क्योंकि कच्छुआ 14 अजीब है, तो उसे जल्दी चाहिए, और जमीन भी चाहिए, तो आप उस कच्छुए को कांच के बरतन में पानी भर कर, और उसमें उस कच्छुए को रहते हैं। थोड़ा सा कच्छुआ डूबे, थोड़ा सा कच्छुआ बाहर निकला रहे और से आपको उत्तर पूर्व दिशा में रखना है। दोस्तों याद रखना कि उत्तर दिशा को कुबेर की दशा माना जाता है, तो आपको यह प्रिया उत्तर दिशा में ही करनी है, जैसा की दोस्तों, मैंने अभी आप से कहा, उत्तर को कुबेर की दशा माना जाता है, तो आपको अपने घर में कुबेर की मूर्ती या फोटो अच्छी लगानी चाहिए और उसे उत्तर दिशा में लगाना चाहिए ये बेहद उत्सक है और आपके घर में धन पानी को भर देगा जी हां दोस्तों आपको यह करना है, गाय के घी का दीपक आपको अपने घर के उत्तर पूर्व दिशा में और रोज चलाना है, शाम के समय जलाना है, ऐसा भी अधिकृत लगा था, तो कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि आपके घर में धन आगमन के नए सरोध शुरू हो गए है और दोस्तों यह भी याद रखें कि घर के उत्तर पूर्व दिशा में भूल कर भी किसी प्रकार की गंदगी ना होने दें, कोई भी गंदा सामान, तूटा फूटा सामान विदिशा में ना रखें और हो सके तो कुछ हरियाली इस दिशा में रखें, यानि कि फूलों के साफ रखेंगे तो आपके घर में धन लक्ष्मी का आगमन निश्चित है, आपका पैसा कल ही बरबाद नहीं होगा और ना ही नहीं, तमाम शोधों से आपके घर में रुपया पैसा आता है, चला जाएगा, दोस्तों इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगी है, बहु अवश्य लिखें और वीडियो को एक प्यारा सा लाइक भी अवश्य करें, मिलते हैं अगले ज्यान वर्धक वीडियो में तब तक कि